एक बात अब कहती हूं, राम, कृष्ण, शिव, दुर्गा, पैगंबर, पीर, महंत, भक्त, ज्ञानी, बड़े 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 गुण रखते हैं, बड़े बड़े गुण रखते हैं, लेकिन फिर भी आप ये भी देखते हैं कि एक दूसरे के जो विरोधी होते हैं वो अपने विरोधी पक्ष के मसीहा, पैगंबर, अवतार के चरण में, चरित्र में, चलन में कमियां निकाल लेते हैं। ये ऐसा करते हैं, वो वैसा क्यों करते थे, ऐसा क्यों करते, उन्होंने ये किया, उन्होंने वो किया। मैं उस लिस्ट में नहीं जाती हूँ कि कौन कौन क्या क्या किसके ऊपर क्या आक्षेप लगाते, तुम खूब अच्छे से जानते हो। हिंदू और मुसलमान एक दूसरे पे आक्षेप लगाते हैं, हिंदू और सिख एक दूसरे पे आक्षेप लगाते हैं, सिख और ईसाई एक दूसरे पे आक्षेप लगाते हैं, उनने ऐसा क्यों किया, उनने ऐसा क्यों किया, उनने ऐसा किया, ये गलत था, ये नहीं गलत था। हम लोग करेक्टर का पोस्टमार्टम कर सकते हैं, करते हैं, करते हैं एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए। जब एक दूसरे की लड़ाई में हार जाते हैं तो फिर अपने अपने भगवानों को बीच में ले आते हैं। और ये हद दर्जे की बेवकूफी होती है, हद दर्जे की मूढ़ता होती है। मेरे देखे हर ब्रह्मवेत्ता, हर जागृत व्यक्ति अपने जीवन में जब भी कुछ भी करता है, उस समय के हालात, उस वक्त की मजबूरियां, उस वक्त की जो भी स्थितियां रही होंगी उसके अनुसार उनको निर्णय लेने पड़ते हैं। जैसे अगर मैं ये कहूं कि मोहम्मद साहब के लिए युद्ध करना उनका चुनाव नहीं था, ये उनकी मजबूरी हो चुकी थी। जैसे कि guru गोबिंद सिंह के लिए युद्ध करना उनकी मजबूरी हो चुकी थी। अब ऐसे हालात guru nanak के समय पर नहीं थे, और अगर थे भी तो वो उनके स्वभाव में ही नहीं था कि वो तलवार उठाते। सोच के देखो कि guru nanak और तलवार हाथ में ली, उनके कैरेक्टर, उनकी पर्सनालिटी, उनकी भावनात्मक जो गहराई है उसमें मेल नहीं खाता है। देखो, ज्ञान की जो स्थिति है उसमें कोई भेद नहीं है, लेकिन मन और स्वभाव जो इमोशनल लेवल होता है यहां पर भेद होता है, होगा। यही कारण है ब्रह्मज्ञानी एक व्यक्ति और ब्रह्मज्ञानी दूसरे व्यक्ति के जीवन को, चरित्र को, हैबिट्स को अगर तुम मिलाना चाहोगे तो बिल्कुल डाइवर्स होंगे, बिल्कुल वो अलग होंगे। मन के तल पर भेद होता है। इसलिए मैं हमेशा एक बात कहती हूं, कभी भी किसी जागृत व्यक्ति का किसी दूसरे जागृत व्यक्ति से कंपैरिजन, तुलना नहीं करनी चाहिए कि वो ऐसे हैं तो वो ऐसे क्यों नहीं है। अरे एनलाइटेंड master कहते ही उसको हैं जिसके पास उसकी स्वतंत्रता है और वो अपनी स्वतंत्रता में अपने जीवन को जिएगा। आप उसके ऊपर नियम कायदे कानून नहीं लागू कर सकते, वो आप पर ब्रह्म हो चुका है। अब ब्रह्म के ऊपर कौन से नियम तुम ला दोगे, ये कर और ये ना कर। कौन कहे उस बेपरवाह मालिक से तू ये कर और तू ये ना कर। ठीक ऐसे ही किसी ब्रह्मवेत्ता से ये नहीं कहा जा सकता कि तू ये कर या ये ना कर। वो जो भी कुछ करता है उसके करने के पीछे उसकी होश है, उसकी समझ है, उसका विवेक है। Rahime Rihake Rehman है और हमको रिहाई देता है हमारे बंधनों से, हमारे दिमाग की छोटी सोच से। हमें बड़े दिल वाला, बड़ी समझ वाला, बड़े विवेक वाला बनाता है Ki Paak Bae-aib hai. व्यक्तियों के तल पर आएंगे तो ऐब बहुत मिल सकते हैं, दिखते हैं, और लोग गुरुओं, पीरों, पैगंबरों को भी बख्शते नहीं हैं, उनके भी ऐब निकालते हैं। पर ऐब Parbrahm तेरे में कोई ऐब नहीं, तेरे में कोई ऐब नहीं, अवगुण नहीं है। Ki Gaibul Gaib Hain. गैबुल, गैबुल का अर्थ होता है पर्दा। गैबुल गायब है, Parde main hai और गायब है, हमारी आंखों से ओझल, अदृश्य, पीछे कह चुके हैं ना, अदृश्य, अदृश्य को अब दूसरा शब्द दे रहे हैं, कौन सा? गैबुल गैब है, पूर्ण तौर पर गुप्त है तू। पर सोच के देखो, सोच के देखो उन इंसानों को जिन इंसानों ने उस गुप्त को भी प्रकट कर दिया। वो तो गुप्त था पर प्रकट कर दिया, और उस प्रकट की खबर भी दे दी दुनिया को कि Afvul Gunah hai.
अफुल बख्शिश करता है, हमारे गुनाहों की तू क्षमा हमको देता है। Ki Shahaan Shah है, कि Kaaran Kunind है, कारण है। You are the reason for whatever is happening. जो भी कुछ हो रहा है वो सब कुछ करने वाला तू है। मैं फिर थोड़ा सा यहाँ स्पष्ट कर देना चाहती हूँ, ये जब से श्लोक ये आए हैं कि रोजी रजा के, कि Rahime Rihake, अब ये सब Parbrahm के चिन्ह नहीं, ये ईश्वर के चिन्ह। ईश्वर in contrast, in connection to the world and the individual soul. ईश्वर के वर्णन हो रहे हैं ये Ki Shahaan Shah है, कि Kaaran Kunind है, कि रोजी दहंद है, कि राजक रहीम है, कि कर्मम करीम है, कर्म करने वाला है तू, मेहर करने वाला है तू। कि सर्वम कली है, कि सर्वम दली है, कली है कलावान, सबसे बड़ा कलाकार तो तू है। पिकासो से किसी ने कहा कि मैं तेरे को मुंह मांगा इनाम, मुंह मांगी रकम, मुंह मांगी फीस देता हूं, मेरे लिए उगते हुए सूर्य का एक चित्र बना। पिकासो ने कहा ठीक है, दो महीने बाद आना। दो महीने बाद वो गया, चित्र देखा, आदमी को पसंद नहीं आया, बोले नहीं मजा नहीं आया। पिकासो ने कहा कोई बात नहीं, मैं दोबारा बनाता हूं, तुम फिर आना। वो फिर आया, उसे फिर पसंद नहीं आया। आज पिकासो की बनाई हुई कलाकृतियां करोड़ों रुपए में बिकती हैं, पर जब पिकासो जिंदा था तब बेचारे को बड़े मुश्किल हालात से गुजरना पड़ा था। ये भी अजब खेल होता है कईयों के साथ, जिंदा रहते हैं पैसे को तरसते हैं, मर जाते हैं तो उनके द्वारा छोड़ी गई चीजें करोड़ों में बिक जाती, करोड़ों में बिक जाती। तीसरे बार जब आया तो पिकासो से पूछता है क्या मेरी पेंटिंग तैयार है? बोले बिल्कुल तैयार है। तो बोले फिर दो, दिखाओ। बोले नहीं, उसके लिए सुबह आना पड़ेगा, अभी थोड़ा सा काम बाकी। और देखो तुम यहां मत आना मेरे स्टूडियो में, मुझको नदी किनारे मिलना सुबह, और देख पांच बजे पूरे, लेट नहीं होना। ठीक है कोई बात नहीं। और ठीक सुबह पांच बजे पेंटिंग लेने के उत्साह में, क्योंकि पिकासो ने बहुत कॉन्फिडेंस से ये बात कही कि तेरी तैयार है तो मैं दे दूंगा और सुबह आकर के ले जाना, एंड that's it. सुबह पहुंचा वहां और क्या देखता है, पिकासो पहले से ही खड़ा। उसे कहा लाओ मेरी पेंटिंग। उसने कहा यहां आओ जरा।
ये सामने देखते हो तो क्या देखता है? खाली फ्रेम लगा है, रस्सियों से बांध किया, रस्सियों से पेड़ की शाख में बंधा है, फ्रेम लटक रहा है। उसने कहा यहां आओ, देखो, ठीक उस जगह पर सूर्य उदय हो रहा है और उदय होते सूर्य को उस फ्रेम में पिकासो दिखा रहा है और कहता है ये रही तेरी पेंटिंग, क्योंकि इसके जैसी मैं नहीं बना सकता। चढ़ते हुए सूरज की असल पेंटिंग, वास्तविक रियलिस्टिक पेंटिंग कोई पेंटर नहीं बना सकता है। परमात्मा सबसे बड़ा चित्रकार है और उसके द्वारा चित्रित दृश्यों की कॉपी कोई इंसान कर नहीं सकेगा। उसके तुल्य वही है, उसकी कला के सामने सब कलाएं फीकी पड़ जाती। सर्वम कली हैं कि सर्वम दली हैं, कि सर्वत्र माने कि सर्वत्र दाने, कि सर्वत्र गौने कि सर्वत्र भौने। सब जगह तू रहता है, सब जगह तेरी पहुंच है, सबको तू सब कुछ देता है। कि सर्वत्र देशे, कि सर्वत्र भेषे, कि सर्वत्र राजे, कि सर्वत्र साजे। सब जगह तू ही भेष बना करके बैठा है, सब जगह पर तूने ही अपने आप को सजा के रखा हुआ है और तूने अपने आप को सब जगह बिठा के रखा हुआ है। कि सर्वत्र दीने, कि सर्वत्र लीने, सब कुछ देता भी तू है और सब कुछ लेता भी तू है। जब पैदा होते हो तो देखो एक एक करके दांत आते हैं, हैं? आंखों की रोशनी, बोलना, चलना, अकल सब मिल रही है। और फिर यहीं यहीं दांत भी जाते हैं, यहीं यहीं शरीर की शक्ति भी, वो देता भी है वो लेता भी। कि सर्वत्र दीने, कि सर्वत्र लीने, कि सर्वत्र जाहो, कि सर्वत्र भाहो। सर्वत्र जाहो मतलब सब जगह तेरा ही जलाल, सब जगह में बाहो, बाहो माने चमक, तेरी ही चमक सब जगह, सब जगह तेरी ही चमक। कि सर्वत्र देशे, कि सर्वत्र भेषे, कि सर्वत्र काले, कि सर्वत्र पाले। सब जगह में तू, सब भेष में तू, सब काल में तू, सबकी पालना तू करता है। कि सर्वत्र हंता, कि सर्वत्र गंता, कि सर्वत्र भेखी, कि सर्वत्र पेखी।
हंता मारने वाला, गंता, गंता माने जिस तक चल के पहुंचा नहीं जा सकता है। सर्वत्र भेखी, सारे रूप सारे भेष तेरे हैं। अच्छा, सारे रूप तेरे हैं, सारे भेख तेरे हैं, तो इन भेखों को जो देखता है वो कौन है कि सर्वत्र पेखी देखने वाला भी तू ही। अद्वैत, शुद्ध अद्वैत का वर्णन हो रहा है। देखने वाला भी तू और दिखने वाला भी तू, दृश्य भी तू और दृष्टा भी तू। The one who is observing is the observed. देखने वाला दिखने वाले से जुदा नहीं, दिखने वाले के आधार में जो चेतन है वही चेतन देखने वाला भी है। कि सर्वत्र काजे, कि सर्वत्र राजे, कि सर्वत्र सोखे, कि सर्वत्र पोखे, सब काज सब काम तेरे द्वारा हो रहे हैं, राज तेरा ही है सब जगह पर। कि सर्वत्र सोखे, सोखे नाश, नाश तेरे हाथ से होता है। सर्वत्र पोखे, पालना भी तू ही करता। कि सर्वत्र त्राणे, कि सर्वत्र प्राणे, ताकत तेरी, तेरी ही ताकत। कि सर्वत्र प्राणे, सबके भीतर में प्राण बन के भी तू ही बैठा। किसी दिन, किसी दिन, किसी खास दिन, किसी अच्छे दिन, किसी शुभ दिन, किसी मुकम्मल दिन में जरा अपनी चलती हुई सांस को देखना और इस चलती हुई सांस को देखते देखते ये वचन अपने साथ ले आना कि सर्वत्र प्राणे, सर्वत्र प्राणे, ये जो मेरे अंदर प्राण जा रहा है, ये प्राण उसी परमात्मा का ही स्वरूप है, वही जा रहा है अंदर। You breathe God in, श्वास बन के भी वही भीतर जा रहा है। कि जब आंख खोल के देखो तो ये वचन याद आए कि सर्वत्र दृश्य, दृश्य, whatever you are seeing, each and every scenario is a scenario of the divine. वही दिख रहा है।
कि जब शब्द, कोई शब्द तुम्हारे कान में जाए तो उन शब्दों को सुनकर उन शब्दों के अर्थ में मत पड़ जाना। बस इतना ही काफी है कि शब्द आ रहे हैं और हर शब्द उसी का है, उसी का रूप है, उसी का रूप है। कानों में शब्द बन करके भी वही आ रहा है, आंखों में दृश्य बन करके भी वही आ रहा है। और मजे की बात तो यह है कि इन दृश्यों को देखने वाला भी वही है। जो देख रहा है वो वही है, जो दिख रहा है वो वही है, जो सुन रहा है वो वही है, जो सुनाई पड़ रहा है वो भी वही है, जो जीव है वो भी वही है। कि सर्वत्र देश है, कि सर्वत्र भेष है, कि सर्वत्र माने, सब तेरे को ही मानते। सदैवम प्रधाने, तू ही प्रधान देवता है। कि सर्वत्र जापे, कि सर्वत्र थापे, सब तेरा ही जाप करते हैं, सब तुझको ही याद करते हैं, सब तुझे ही नमस्कार करते हैं, सब तुझी को ही प्यार करते हैं, सब तेरी ही आराधना करते हैं, सब तेरी ही वंदना कर रहे हैं। कि सर्वत्र भाने, कि सर्वत्र माने, कि सर्वत्र इंद्रे, कि सर्वत्र चंद्रे, सारे चंद्रमा तू ही है, सारे सूरज तू ही है। सारे सूरज, आप कहोगे सूरज तो एक होता है, नहीं, सूरज एक नहीं है। हमारी गैलेक्सी का सूर्य एक है, एक जो हमको दिखता है। और तीन साल पहले जापान में एक समय पर दो सूर्य उदय हुए थे, दो सूर्य दिखे, दो कहां से हो गए? वैज्ञानिकों में बड़ी चर्चा का विषय रहा। कईयों ने कहा इट इज रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन हो रही, असल में नहीं दिखा। स्टीवन हॉकिंस जैसे वैज्ञानिक, स्टीवन हॉकिंस को मैं आज का आइंस्टाइन कहती हूं। स्टीवन हॉकिंस जैसे वैज्ञानिकों ने यह बात कही कि जितनी हम दुनिया देख रहे हैं ये उतनी ही नहीं है, जितना हम संसार देख रहे हैं संसार उतना ही नहीं है, और हम अपने ही संसार को, हम अपनी ही गैलेक्सी को पूरी तरह से नहीं जानते।